स्वास्थ और संदरी के विडियोस को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बगल के बेल आइकल को क्लिक कर दे ताकि हमारे आने वाले वीडियोस की अपडेट्स आपको मिलती रहे स्वास्थी और सौंधरी चावल में अमीनो वेसीट के साथ साथ कई ऐसे पोशक्ततों पाई जाते हैं जो त्वचा को काफी फैदा पहुचाते हैं चावल में एंटी एजिंग प्रोपर्टीज मौजूद होता है जो त्वचा पर बढ़ते उम्रे के लक्षनों को दिखने नहीं देता है इसके साथ ही एंटी आउक्सिडेंट प्रोपर्टीज से भरपूर गुलाब जल त्वचा की रंगत सुधारने और ड्राइनेस को कम करने के लिए सबसे ज़्यादा इस्तमाल किया जाता है गुलाब जल को चहरे पर इस्तमाल करने से चहरे पर नैशरल ग्लो आने लगती है गुलाब जल एक ऐसा ब्यूटी ट्रिट्मेंट है जो मार्केट में बड़ ही आसानी सोख लंध हो जाता है और इसे इस्तमाल में लाना भी बेहद आसान होता है नियामित अपने चहरे पर गुलाब जल के इस्तमाल से रैशेज, फाइन लाइन्स, डार्क स्पोर्ट्स, पिग्मेंट टेशन जैसे समस्याओं को दूर किया जा सकता है वैसे तो चावल और गुलाब जल को अलग-अलग भी इस्तमाल किया जा सकता है लेकिन जब दोनू को साथ मिलाकर लगाये जाता है तो आश्यारी जनक फायदा देखने को मिलता है तो फिर चावल के साथ गुलाब जल को अपने फिस पर कैसे अपलाई करना है इसके बार में जानने के लिए बने रेस वीडियो के साथ इसके लिए एक बॉल में चार से पांच चमर चावल ले ले इसके बाद इसमें एक कप गुलाब जल डाल कर रात भर के लिए ढख कर रख दे ऐसा करने से चावल के साथ पोशकत्तो गुलाब जल में अच्छे से घुल जाएंगे अगली सुबर इसे स्प्रे बोतल में जान कर टोनर की तरह इस्तमाल करें चावल और गुलाब जल से बने इस टोनर को फ्रीज में वन वीक के लिश्टोर किया जा सकता है इस टोनर को रोजाना रात में सोने से पहले इस्तेमाल करने से बहतर रिजल देखने को मिलते हैं चावल और गुलाब जल से बना टोनर इसकिन के लिए काफी बेनिफिशल माना जाता है रोजाना इस टोनर को अपनी तवचा पर लगाने से तवचा के दाग धबी तो दूर होती ही है साथी तवचा पर प्राक्रितिक में खार भी आने लगती है तो फिर आज आपने इस वीडियो में रोजाना रात में सोने से पहले चहरे पर चावल के साथ गुलाब जड़ यानि रोज वाटर लगाने के कुछ पहतरिन फाइदों के बारे में जाना आशा है आपको हमारा ये वीडियो आवश्य ही पसंद आया होगा हमारे नए नए स्वास्ते और सौंदरे संबंधी जानकारियों को पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें तथा हमारे वीडियो पसंद आया होते से लाइक और शेयर जरूर करें ताकि इसी तरह हम नएने जानकारियां आप तक पहुचाते रहें धानिवाद